नमो नमः। ल्यप् प्रत्यय किसे कहते हैं, उसकी परिभाषा क्या है, उसके उदाहरण क्या हैं और ल्यप् प्रत्यय का प्रयोग करके शब्दों को बनाते समय उसके क्या-क्या नियम हैं, वह परीक्षा में किस प्रकार से प्रश्न ल्यप् प्रत्यय से पूछे जाते हैं, जानेंगे हम आज की इस वीडियो में। तो आइए आज की यह वीडियो शुरू करते हैं। मैं ओमवीर शास्त्री आप सभी का स्वागत करता हूं। आप बोर्ड पर देख रहे हैं, मैंने लिखा है ल्यप् प्रत्यय, कर या करके। ये कर और कर के अर्थ का मतलब होता है कि किसी काम को करना, जैसे खाकर, पीकर, हंसकर, उठकर, यानी इन अर्थों में ल्यप् प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। इससे पहले हमने क्त्वा प्रत्यय पढ़ा था, उसका भी प्रयोग जो है कि कर और कर के अर्थ में ही किया जाता था, लेकिन उसमें और इसमें क्या अंतर है ये हम अभी परिभाषा पढ़ेंगे, फिर हमें समझ में आ जाएगा। तो इसकी परिभाषा है, धातु से पहले जब उपसर्ग लगा होता है तो वहां क्त्वा प्रत्यय के स्थान पर <coughs> ल्यप् प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। ल्यप भी अव्यय के रूप में प्रयुक्त होते हैं, इनके भी रूप में कोई परिवर्तन नहीं होता है, वह इसका प्रयोग पूर्वकालिक क्रिया में होता है। जी हां, अब क्त्वा और ल्यप में सिर्फ इतना अंतर है कि क्त्वा वहां पर होता है कर और कर के अर्थ में, ल्यप भी होता है कर और कर के अर्थ में, लेकिन अगर सिर्फ धातु हो, कर और कर के अर्थ में धातु के बाद जो है वो क्त्वा प्रत्यय लगेगा। लेकिन अगर जो है कि यहां पर धातु है और उससे पहले यहां पर उपसर्ग लगा हुआ है तो इसका मतलब यहां पर जो है कि ल्यप् प्रत्यय का प्रयोग होगा। यह मैं समझ में आ गया। दूसरा ये कि ये जो ल्यप् प्रत्यय होता है ये भी क्त्वा की तरह अव्यय होता है और इसके भी रूप में कोई परिवर्तन नहीं होता, यानी ये भी एक समान ही रहता है, चाहे कोई भी लिंग हो वचन हो, सब में एक ही समान रहता है। और ये भी जो है कि भूतकाल में एक तरीके से प्रयोग किया जाता है, यानी पूर्वकालिक, यानी जो वर्तमान काम हमने किया उससे पहले जो कार्य किया है, जो हो गया है, तो जो पहले हो गया है इसका मतलब वो पूर्व काल में हुआ है, यानी भूतकाल में हुआ है, तो इसका भी पूर्वकालिक क्रिया में प्रयोग किया जाता है, भूतकाल में प्रयोग किया जाता है, जैसे कि क्त्वा का किया जाता था। बस अंतर इतना है कि यहां पर जो है कि धातु से पहले उपसर्ग लगा होना चाहिए, तब ल्यप् प्रत्यय लगेगा। अब यहां पर उदाहरण के माध्यम से हम समझते हैं। सबसे पहला हमने उदाहरण लिखा है, प्र उपसर्ग है, दा धातु है, ल्यप् प्रत्यय है। जब इन तीनों को हम जोड़ देते हैं तो शब्द बनता है प्रदाय, जिसका अर्थ होता है देकर। ठीक है, प्रदाय देकर। अगर मान लीजिए यहां पर ये जो है ये उपसर्ग नहीं लगा होता, सिर्फ दा धातु होता, तो इसका मतलब यहां पर कौन सा प्रत्यय लगता? कर और कर के अर्थ में यहां पर लगता कत्वा प्रत्यय। लेकिन यहां पर प्र उपसर्ग आ गया है तो इसका मतलब यहां पर ल्यप् प्रत्यय लगा है और शब्द बना है प्रदाय, जिसका अर्थ होता है देकर। इसका हम वाक्य में प्रयोग करते हैं कि किस तरीके से यह पूर्व काल में प्रयोग किया जाता है, पूर्वकालिक क्रिया में प्रयोग किया जाता है, भूतकाल में प्रयोग किया जाता है। देखिए वाक्य है निर्धनेभ्यः धनम प्रदाय धनिकः गतः, यानी यहां पर एक अमीर आदमी की बात हो रही है कि अमीर आदमी गया गया लेकिन जाने से पहले उसने एक काम किया। क्या काम किया? धन देने का काम किया। और धन किसको दिया? गरीब आदमी को दिया। यानी अमीर आदमी जाने से पहले उसने एक कार्य किया, वह कार्य किया जो है कि गरीब आदमी को धन देने का, यानी निर्धन व्यक्ति को धन देकर के अमीर आदमी गया। अमीर आदमी गया तो जाने से पहले उसने क्या किया? देने के काम किया, यानी क्या देने का काम किया? धन दे करके। तो प्रदाय इसलिए, यानी धन दे करके, यानी निर्धन व्यक्ति को धन दे करके अमीर व्यक्ति गया। दूसरा है यहां पर आ, देखिए उपसर्ग लगा है और गम धातु है, इसका मतलब अगर ऐसा है तो इसके बाद क्या लगेगा? ल्यप् प्रत्यय लगेगा। कंफर्म हो गया। अगर ये उपसर्ग नहीं होता तो इसका मतलब यहां पर कर और कर के अर्थ में भूतकाल के लिए जो है कि कत्वा प्रत्यय लगता, मगर यहां पर अब ल्यप् प्रत्यय लगा है। तो इन जब तीनों को हमने जोड़ा तो शब्द बना आगत्य, जिसका अर्थ होता है आकर। इसका जब हम वाक्य में प्रयोग करते हैं तो यह होता है गृहात आगत्य सह पाटलिपुत्रम गत्वान। तो यहां पर गत्वान जाने की बात हो रही है, लेकिन कब जाने की बात हो रही है? उस जाने से पहले क्या काम करना है? जाने से पहले उसको आना है, यानी घर आकर के फिर जाएगा। ठीक है, तो यानी इस कार्य को करने से पहले ये आने का कार्य करेगा, तो आने का कार्य जो है कि वो पूर्व काल में होगा, भूतकाल में होगा। इसका मतलब कि यहां पर ल्यप् प्रत्यय का प्रयोग होगा और ल्यप् प्रत्यय वहां होगा जहां पर कि धातु से पहले उपसर्ग लगा होगा। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि ल्यप् प्रत्यय जो है कि कैसे प्रयोग में लाए जाते हैं, उनका प्रयोग कहां पर होता है। अब जो ये शब्द बने हैं, मान लीजिए इन तीनों को जोड़ करके, यानी आ उपसर्ग लगा, गम धातु लगा और ल्यप् प्रत्यय लगा, इन तीनों को जोड़ करके जो ये शब्द बना आगत्य, इसको बनने का नियम क्या है कि आगत्य ही क्यों बना, आगित्य क्यों नहीं बना, कुछ और क्यों नहीं बना, ये आगत्य ही क्यों बना, इसको हम आगे विस्तृत रूप से और जानते हैं। इसके कुछ नियम है वो मैं आपको आगे बताता हूं। इससे पहले हम इसको मिटा देते हैं।
अब नियम देखते हैं कि शब्दों का निर्माण कैसे होता है। देखिए, सबसे पहला नियम है ल्यप का यह शेष रहता है, यानी जो ये ल्यप् प्रत्यय है, इस ल्यप् प्रत्यय का जो ये ल ल य प, इसमें क्या होता है, इसका ये ल और इस प का लोप हो जाता है जोड़ते समय, और सिर्फ क्या बचता है, ये य जो है वो बचता है। एक तो ये, दूसरा इसमें धातु से पहले उपसर्ग होता है। ये तो मैंने पहले ही बताया था आपको कि धातु से पहले उपसर्ग लगा होता है, इसका मतलब वहां पर ल्यप् प्रत्यय जुड़ेगा, क्त्वा प्रत्यय नहीं जुड़ेगा। तीसरा है, जिस धातु के अंत में ह्रस्व स्वर हो तो धातु के बाद त जुड़ जाता है। अब ह्रस्व यानी छोटे वाले स्वर, कौन कौन से ह्रस्व स्वर, कौन कौन से, ऐसे मान लीजिए अ हो, ये वाली ई हो, ये उ हो और ये री हो। अगर ये चारों हो, ठीक है, कब हो कि धातु के अंत में, यानी इसके लास्ट में, यहां पर इस धातु के लास्ट में अगर इनमें से कोई हो तो जब जुड़ेगा तो क्या होगा कि आगे जो है य से पहले जो य शेष रहता है उससे पहले ये ऐसे त जो है वो जुड़ जाएगा, यानी ये त हो जाएगा। उसके बाद चौथा नियम है, <coughs> धातु के अंत में म हो तो विकल्प से उसका लोप हो जाता है, यानी म हो विकल्प, यानी हमारी मर्जी है, हम उसको हटा भी सकते हैं और नहीं भी हटा सकते हैं, ये हमारे ऊपर है। ठीक है, तो ये इसके नियम है। अब देखते हैं कि कैसे ये जुड़ करके बनता है। सबसे पहले है, सबसे पहला उदाहरण बी उपसर्ग हस धातु ल्यप् प्रत्यय, ये जब जुड़ता है तो बनता है विहस्य, जिसका अर्थ होता है हंसकर। अब ये विहस्य कैसे बना ये मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि नियम तो आपको अच्छे से मैंने बता दिया है। देखिए, वी का सबसे पहले हमने वी ले लिया, उसके बाद हंस, हाँ और आधा श। अब ल्यप का नियम क्या कहता है कि ल्यप का य शेष रहता है, यानी कि ये ल और प का लोप हो जाता है तो य बचता है, तो यहां पर हम जोड़ेंगे य। अब जब तीनों को जोड़ देते तो क्या हो गया, वी, ह, आधा श और य, ये क्या बन गया, विहस्य, जिसका अर्थ होता है हंसकर। ठीक है, दूसरा है सम धन पठ धन ल्यप, ये हो गया समपठ्य, जिसका अर्थ होता है अच्छी तरह पढ़कर। इसमें देखिए क्या है, सम, ये हमने यहां पर लिख दिया शम, उसके बाद हो गया ये पठ, और उसके बाद ल्यप का क्या बचा, य। अब हम जोड़ देते हैं तो ये हो गया स म ठीक है, ये म आधा यहां पर जोड़ते वक्त लिखते हैं ऐसे, उसके बाद प और ठ और य, ये क्या हो गया? संपठ्य, जिसका अर्थ होता है अच्छी तरह पढ़कर। यहां तक हमें कोई परेशानी नहीं है, सीधा जोड़ दिया है और लास्ट में ल्यप का यह जुड़ गया है। तीसरा है वी उपसर्ग ज्ञा धातु और ल्यप प्रत्यय, जिसका अर्थ होता है विज्ञाय यानी जानकर। इसमें भी कुछ नहीं है, सीधा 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 जोड़ देना है। देखिए वी लगा है, उसके बाद ज्ञा है और उसके बाद यह है। जब तीनों को जोड़ देंगे तो ये हो गया विज्ञा। ठीक है, यहां तक तो ये ऊपर वाले नियम चल रहे हैं। उसके बाद अब और आगे देखते हैं। चौथा है उप, उपसर्ग है, क्री धातु है, ल्यप् प्रत्यय है। अब यहां पर आप देख रहे हैं कि जब जोड़ेंगे तो ये बनता है उपकृत्य। क्या बनता है? उपकृत्य। यानी कि अब देखिए कैसे होगा, देखिए उपकृत्य बना। अब इस उपकृत्य में ये जो उपकृत्य बन रहा है उपकृत्य, अब हम देख रहे हैं कि इसको उपकृत्य में ये तो आया है। अब यहां तो भाई कहीं तो है नहीं, उप में नहीं है, क्री में नहीं है और ल्यप में नहीं है, तो ये तो आया कहां, उसको हम देखते हैं। तो नियम यहां पर हम देखेंगे क्या कह रहे हैं कि जिस धातु के अंत में ह्रस्व स्वर हो तो धातु के बाद तो जुड़ जाता है। अब ह्रस्व स्वर ये वाले अगर होंगे तो धातु के अंत में, यानी जहां धातु जुड़ेगा उसके बाद य से पहले जो है कि तो जुड़ जाएगा। तो यहां पर देखिए धातु ये है, धातु में क्री लगा हुआ है, यानी ये ऋषि वाला री है, तो यानी ये जो है कि जुड़ते जब जुड़ेगा तो ये हट जाएगा और इसकी जगह क्या हो जाएगा, ये इसके बाद हटेगा नहीं, माफ कीजिएगा, कि इसके बाद जो है कि तो हो जाएगा। तो देखिए कैसे होता है, इधर हमने लिखा उप, उसके बाद हो गया क्री, उसके बाद कह रहे हैं कि तो जुड़ जाता है, तो ये हो गया हमारा आधा त और उसके बाद य। और जब हम तीनों को जोड़ते हैं तो क्या आ गया, उप क्री त और य, ये बन गया उपकृत्य। तो यहां पर यह नियम याद रखना है कि धातु के अंत में, किसी भी धातु के अंत में अगर ह्रस्व स्वर हो तो, ह्रस्व चार हैं अ इ उ और री, तो इसमें क्या होता है, इनके बाद यानी यह जुड़ने से पहले धातु के बाद जो है कि वो त जुड़ जाता है। दूसरा देखते हैं, यह है आ धन गम धन ल्यप, ये बन गया आगत्य यानी आकर। अब यहां पर देखिए एक नियम ये देखेंगे, ये आगत्य बना कैसे, यहां पे भी देखिए तो आ रहा है, ठीक है, तो आया ना। अब अगर हम इसके अनुसार जोड़ते हैं तो क्या होगा कि ये पहले मिटाते हैं इसको, जगह हमारे पास नहीं है। क्या होगा अगर यहां जोड़ते हैं तो आ हो गया, ग और म हो गया। अगर उस नियम के अनुसार चलते हैं तो फिर ये त हो गया और यह हो गया, तो ये क्या बनता है? आ, ग, ये म और त और य। लेकिन ऐसा तो यहां पर नहीं है, आगत्य बन नहीं रहा है, तो फिर बना कैसे? इसको मिटाते हैं, फिर मैं आपको समझाता हूं। देखिए अब यहां पर क्या कह रहा है, चौथा नियम लगेगा, धातु के अंत में म हो तो विकल्प से उसका लोप हो जाता है। अब यहां पर म हो तो, म हो तो लोप हो जाता है, यानी कि हमारी मर्जी है हम इसका लोप करें भी और नहीं भी करें। लेकिन यहां पर दिख रहा है कि म का लोप हुआ है, कैसे? अब आपको मैं समझाता हूं। देखिए क्या कह रहे हैं कि धातु के अंत में म हो तो लोप होता है, यहां पर लोप हो गया यानी ये म हट गया। अब अभी भी है कि ये भाई तो कैसे आया, तो नियम क्या कहता है कि धातु के अंत में अगर ह्रस्व स्वर लगा हो तो यानी जब म का लोप हुआ तो यहां पर ये ग बना, और ग किससे बनता है? ग जो है आधा ग और अ से बनता है, तो इसका मतलब ये ह्रस्व स्वर लगा हुआ है, तो इसका मतलब इसके बाद क्या जुड़ेगा? तो जुड़ेगा। तो इसलिए जो है कि ये बन गया आ, ग, त और य, ये हो गया आगत्य। अगर हम मान लीजिए इसका लोप नहीं करें तो क्या बनेगा? देखिए क्या बनेगा, फिर ये बनेगा आ, फिर ग, म और य, ये सीधा जोड़ देंगे आ, ग, म और य। लोप होगा तो ये बनेगा, लोप नहीं होगा तो ये बनेगा। ठीक है, इसके बाद एक और समझते हैं। यहां पर देखिए बी उपसर्ग है, जी धातु है, ल्यप् प्रत्यय है, ये बन गया विजित्य यानी जी कर, जीत कर। यहां पर भी देखिए तो आ रहा है, ये कैसे आया? देखिए वी है, इसके बाद क्या है? जी है। अब जी में क्या लगा हुआ है? ह्रस्व वाला ई लगा हुआ है, ये वाला, तो इसका मतलब यहां पर आगे क्या जुड़ेगा? ये वाला तो जुड़ेगा और यह जुड़ेगा। जब दोनों सबको जोड़ देते हैं तो वी, जी, त और य, ये हो गया विजित्य। तो देखा आपने, इस तरीके से इन शब्द, ये जो शब्द हैं ये बनते हैं उपसर्ग, धातु और प्रत्यय जोड़ करके। अब इसके आगे हम देखते हैं कि किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं हमारे परीक्षाओं में। इसको मिटाते हैं पहले। देखिए सबसे पहले इस तरीके से आ जाता है, यानी संयोज्य और वियोज्य बोलते हैं, यानी जोड़ना या तोड़ना, यानी अलग अलग करना हम कह सकते हैं या हम जो है कि जोड़ना कह सकते हैं। सबसे पहले मान लीजिए ये दे दिया आपको सीधा, आ उपसर्ग लगा है, दा धातु और ल्यप् प्रत्यय, कहेगा भाई इनको जोड़ के क्या बनता है, आप वो लिख दीजिए। तो हमें ये करना होगा, तो ये क्या बनेगा? आ, दा और य, तो ये हो गया आदाय।
क्योंकि यहां पर सीधा सिंपल है, कोई अलग से नियम नहीं लगता है, आ दा य। इसके बाद ये सीधा एक शब्द दे दिया और कहेगा कि भाई इसमें कौन सा उपसर्ग लगा है, कौन सा धातु है, कौन सा प्रत्यय लगा है, आप इसको अलग करके लिखिए। तो देखिए हमें यह लास्ट में आ रहा है, इसका मतलब ल्यप् प्रत्यय है। तो यहां पर जो है कि क्या होगा, प्र उपसर्ग हो गया, ठीक है, और आप धातु हो गया, और यहां पर ल्यप् प्रत्यय हो, ल्यप् प्रत्यय हो गया। तो इस तरीके से हमें करना होगा, यानी जोड़ना और अलग अलग करना, ठीक है। उसके बाद अगर हमारा प्रश्न क्या आता है, प्रश्न आता है कि इस तरीके से आपको दिया होगा, एक पूरा का पूरा वाक्य दे दिया, पूरा ऐसे वो एक वाक्य देगा और कहेगा कि भाई, और बीच ऐसे कोष्टक में आपको ब्रैकेट में जो है कि ये लिख करके दे देगा धातु, उपसर्ग और ल्यप, और कहेगा प्रत्यय जो है, और कहेगा इनको जोड़ करके बनाइए क्या बनता है। तो हमें जोड़ना है, यहाँ पर नियम लगना चाहिए। देखिए यहाँ पर क्या है, आ आ गया, यहाँ पर गम है, धा नियम क्या है कि जो है कि म हो तो म का लोप भी हो सकता है, नहीं भी लोप सक, नहीं भी लोप हो सकता। अगर हम लोप करेंगे तो जो है आगत्य बनेगा, आ ग त और या, और अगर लोप नहीं होता तो आगम्य बन जाता। तो ये इस तरीके से करना होता है। और अगला प्रश्न क्या आ सकता है कि इस तरीके से ऐसे दे देगा, ठीक है, और चार ऑप्शन दे देगा, ठीक है, कहेगा कि भाई ये जो बीहस से बना है ये इनमें से कौन से में बना है। तो बस हमें ध्यान देगा भाई सब में लैप इधर देखिए लगा हुआ है, इधर देगा भाई उपसर्ग लिखे हुए हैं, तो यहाँ पर वी है तो इसका मतलब वी उपसर्ग होगा, तो यहाँ पर वी है तो यानी ये ये वाला तो होगा नहीं। और अब इन तीनों में से देखना है, अब बीच में हस आ रहा है तो इसका मतलब ना तो हंसी आएगा, तो यहां पर क्या आ रहा है वी हस, तो ये हस है, ठीक है। अब ये तो पहले गलत हो गया, वी हसू, यहां पर हसू है तो ये आएगा नहीं, वी हंसे तो ये भी नहीं आएगा, इसका मतलब क्या होगा, ये सही होगा। तो इस तरीके से प्रश्न जो है हमारे परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपको पूरा अच्छे से ल्यप् प्रत्यय समझाने का प्रयास किया है। मुझे उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आएगा और आप अपनी परीक्षाओं में इन प्रश्नों का उत्तर दे पाएंगे। तो इस वीडियो में अभी तक के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।